हम लोग भूगोल में दूसरे नंबर चैप्टर को पढ़ रहे थे, जिसका नाम है कृषि, यानी कि एग्रीकल्चर। और इस चैप्टर से संबंधित पिछले दो वीडियो में इस चैप्टर का पूरा सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम आपको कंप्लीट करा दिए थे। तो सबसे पहले यदि आप लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में आपको वहां पर हर एक चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा, वहां से जा करके आप लोग अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। और आज के इस वीडियो में हम आपको इस चैप्टर का पूरा objective question यानी कि पूरा महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न बताएंगे, जो आपके परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। तो बस आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा और पूरे ध्यान से देखिएगा, कंसंट्रेट होकर के देखिएगा, ताकि एक एक प्रश्न का उत्तर आपको अच्छे तरीके से याद हो सके। तो चलिए बिना समय गवाए हम लोग शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए हम लोग पहले नंबर प्रश्न से देखना शुरू करते हैं। जैसे ही हम प्रश्न पढ़ेंगे आप लोग इसका जवाब नीचे लाइव चैट या फिर कमेंट में बताइएगा, ताकि आप लोगों को भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाए कि कितने अच्छे तरीके से हमारा यह चैप्टर कंप्लीट हुआ है और कितने अच्छे तरीके से हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। क्योंकि यदि सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट है तो objective question आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहला नंबर प्रश्न का उत्तर क्या होगा आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए। आपसे पहला नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत के सकल राष्ट्रीय उत्पादन में कृषि का योगदान कितना प्रतिशत है। बताइए, भारत में सकल राष्ट्रीय उत्पादन में जो कृषि का योगदान है वह कितना प्रतिशत है। तो ध्यान रखिएगा कि भारत में कृषि का जो योगदान है वह तेरह दशमलव सात प्रतिशत है, यानी कि पहला का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न हम लोग देखेंगे, जिसमें पूछ रहा है कि भारत की कितनी प्रतिशत आबादी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि कार्य में लगी हुई है। यानी कि आपसे पूछा जा रहा है कि भारत में जो कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत लोग हैं वह कृषि कार्य में लगे हुए हैं। तो हम आपको बताए थे कि पहले तो सत्तर प्रतिशत था, लेकिन अब घट करके तिरपन प्रतिशत हो गया है, यानी कि दूसरा का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी कि अभी भारत में कुल जनसंख्या का तिरपन प्रतिशत लोग कृषि कार्य में लगे हुए हैं, तो दूसरा का बी नंबर ऑप्शन सही होगा, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए तीसरा नंबर प्रश्न कह रहा है कि वर्तमान समय में कुल कृषि भूमि का कितना प्रतिशत भाग प्रतिभूमि है। प्रतिभूमि हम लोग उसे बोलते हैं जिसमें किसी प्रकार का कोई फसल नहीं होता है, यानी कि हम लोग उसे ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो बताइए तीसरा का सही जवाब कौन सा होगा। तो ध्यान रखिएगा कि अभी वर्तमान में भारत में पाँच प्रतिशत भूमि ऐसा है जो कि परती है, यानी कि पाँच प्रतिशत भूमि पर किसी प्रकार का कोई फसल नहीं लगता है, यानी कि तीसरा का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौथा नंबर प्रश्न बताइए, बिल्कुल सही सही जवाब देना है, एक भी क्वेश्चन का आंसर गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक एक प्रश्न हम आपको बहुत ही अच्छे तरीके से सब्जेक्टिव क्वेश्चन में समझा चुके हैं। तो बताइए चौथा नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा।
भारत के कुल भूभाग का कितना प्रतिशत भाग मैदानी है? बताइए कितना प्रतिशत भाग मैदानी है? तो ध्यान रखिएगा कि 43 प्रतिशत भाग मैदानी है, यानी चौथा का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए पांचवा नंबर प्रश्न कह रहा है कि भारत में लगभग दो तिहाई लोगों की जीविका का आधार क्या है? तो आप लोगों को पता है कि भारत में आधे से अधिक जनसंख्या कृषि कार्य पर निर्भर है, यानी कि दो तिहाई लोगों का जीविका का मुख्य आधार क्या है? तो कृषि ही है, यानी पांचवा का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए छठा नंबर प्रश्न कह रहा है कि झूम खेती किस प्रकार की कृषि है? हम आपको झूम खेती के बारे में बताए थे, जिसका दूसरा नाम क्या था आप लोगों को याद होगा, हम आपको स्थानांतरित कृषि के बारे में बताए थे। ठीक है, तो झूम खेती का दूसरा नाम क्या होता है? स्थानांतरित कृषि होता है, यानी कि छठा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सातवां नंबर प्रश्न बहुत ही आसान प्रश्न है, यदि आप लोग अच्छे तरीके से इस चैप्टर को पढ़े होंगे तो। चलिए सातवां नंबर प्रश्न बताइए कि भारत के किस राज्य में सोपानी खेती प्रचलित है? सोपानी कहने का मतलब कि सीढ़ी नुमा खेती होता है। हम आपको बताए थे कि चाय ये सब के उत्पादन के लिए ढालू नुमा या फिर सीढ़ी नुमा खेती का निर्माण किया जाता है। तो बताइए भारत के किस राज्य में सीढ़ी नुमा खेती प्रचलित है? तो ध्यान रखिएगा कि उत्तराखंड में सातवां का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि झूम खेती भारत के किस भाग में किया जाता है? बताइए झूम खेती सबसे ज्यादा कहाँ होता है? तो यह वाला प्रश्न भी हम आपको बताए थे कि भारत के पूर्वोत्तर भाग में सबसे अधिक झूम खेती यानी कि स्थानांतरित कृषि होता है। तो आठवां का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है, जो कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिसमें एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है, यानी कि एक ही फसल को ज्यादा भूभाग में उपजाना कौन से प्रणाली को दर्शाता है? बताइए नौवां नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो ध्यान रखिएगा कि ऐसा रोपण कृषि में होता है कि एक ही फसल बहुत ही ज्यादा भूभाग में उपजाया जाता है, यानी कि लंबे चौड़े क्षेत्र में लगाई जाती है। तो कौन सा कृषि उसको बोलते हैं? तो उसको रोपण कृषि बोलते हैं। नौवां का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। अब चलिए दसवां नंबर प्रश्न हम लोग देखेंगे, जिसमें पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा यंत्र प्रारंभिक जीविका कृषि कार्य के लिए उपयोगी नहीं है, यानी कि जो प्रारंभिक जीविका कार्य के लिए उपयोगी नहीं है। तो ध्यान रखिएगा कि इसका ट्रैक्टर जवाब सही हो जाएगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हल तो कृषि कार्य के लिए उपयोग प्रारंभिक तौर पर होता है, खुरपी का भी उपयोग होता है और कुदाल का भी प्रयोग होता है, लेकिन ट्रैक्टर का उपयोग प्रारंभिक तौर पर नहीं होता है, बड़े पैमाने पर इसका प्रयोग किया जाता है। तो दसवां का सही जवाब क्या हो जाएगा? डी नंबर ऑप्शन ट्रैक्टर हो जाएगा। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस फसल की खेती रोपण कृषि के अंतर्गत की जाती है? बताइए ग्यारह नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा?
धान होगा कि गेहूँ होगा कि कपास होगा कि चाय होगा? रोपण कृषि के अंतर्गत कौन सा फसल लगाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा कि रोपण कृषि के अंतर्गत चाय लगाया जाता है, यानी कि ग्यारह का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन बताइए, बिल्कुल सही सही जवाब बताना है, एक भी प्रश्न का उत्तर गलत नहीं होना चाहिए। वीडियो के लास्ट में हम आपसे जरूर पूछेंगे कि कितने प्रश्न का सही जवाब आप लोग दे पाए हैं और कितना प्रश्न आपका गलत हो गया है, इसलिए बहुत ही सोच समझ करके आपको जवाब देना है। निम्नलिखित में से कौन रोपण फसल नहीं है? यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन में मटर नहीं होगा, बल्कि ए नंबर ऑप्शन में गेहूं होगा। आप लोग इसको सुधार कर लीजिएगा, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन में गेहूं होगा। तो बताइए बारह नंबर क्वेश्चन का कौन सा जवाब सही होगा? निम्नलिखित में कौन रोपण फसल नहीं है? तो गेहूं ही इसका सही जवाब हो जाएगा। जो गेहूं होता है वह रोपण फसल नहीं होता है। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन का सही जवाब बताइए आप लोग कि रबी फसल की बुआई किस माह में प्रारंभ की जाती है, यानी कि कौन से महीने में रबी फसल की बुआई होती है। रबी फसल कहने का मतलब कि गेहूं होता है, आप लोग जानते हैं। तो बताइए गेहूं फसल की बुआई कौन से महीने में किया जाता है? तो आप लोग जानते होंगे कि गेहूं फसल की बुआई अक्टूबर नवंबर महीने में होता है, यानी तेरह का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जायद फसल का उत्पादन किस मौसम में होता है। जायद फसल, जायद फसल कहने का मतलब हम आपको बताए थे, जैसे लालमी हो जाता है, तरबूज हो जाता है, ककड़ी हो जाता है, खीरा हो जाता है। तो आप लोगों को अच्छे तरीके से पता होगा कि ककड़ी खीरा कौन से मौसम में होता है, तो गर्मी के मौसम में होता है। यानी कि जायद फसल कौन से मौसम में होता है, तो गर्मी के मौसम में। चौदह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में खरीफ फसल कौन है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो आप लोगों को पता होगा कि चावल खरीफ फसल है, यानी पंद्रह का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन रबी फसल है। सोलह नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो रबी फसल के बारे में भी आप लोग जानते होंगे कि जो चना है वह रबी फसल है, यानी कि सोलह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न बताइए, जल्दी जल्दी से आप लोग एक एक प्रश्न का उत्तर बताते जाइए। निम्नलिखित में खरीफ की फसल कौन है? यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें से कौन सा ऐसा फसल है जो कि खरीफ फसल है? तो सत्रह नंबर क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा इनमें से सभी, यानी कि चावल भी खरीफ फसल है, मक्का भी खरीफ फसल है और कपास भी खरीफ फसल है। तो डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन रबी फसल है? बताइए रबी फसल कौन है? तो रबी फसल तो देखते के साथ आप लोग लगाएंगे कि गेहूं है जो रबी फसल है। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि निम्न में कौन रोपण फसल नहीं है। ध्यान रखिएगा यहाँ पर पूछ रहा है कि रोपण फसल नहीं है, तो बताइए उन्नीस का सही जवाब कौन सा होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि रोपण फसल धान नहीं होता है, उन्नीस का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन, भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल कौन है?
20 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? प्रमुख खाद्यान्न फसल। तो हम आपको बताए थे कि भारत में जो चावल होता है वह प्रमुख खाद्यान्न फसल होता है, यानी कि 20 का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 21 नंबर क्वेश्चन बताइए कि चावल क्या है? बताइए, खरीफ फसल है कि रबी फसल है कि जायद फसल है कि इनमें से कोई नहीं? तो अभी तक आप लोग तो समझ ही गए होंगे कि चावल क्या है, तो खरीफ फसल है, यानी 21 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 22 नंबर क्वेश्चन, भारत में धान की खेती सबसे अधिक कहाँ होती है? बताइए, हम आपको यह वाला प्रश्न भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन में बता चुके हैं कि धान की खेती सबसे अधिक कहाँ होती है, तो पश्चिम बंगाल में, यानी कि 22 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 23 नंबर क्वेश्चन बताइए कि किस राज्य में धान के सिंचित क्षेत्र अधिक मिलते हैं, यानी कि धान के सिंचाई के लिए उत्तम व्यवस्था कौन से राज्य में मिलता है? तो ध्यान रखिएगा कि तमिलनाडु में, यानी कि 23 का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 24 नंबर क्वेश्चन, गेहूं फसल है, गेहूं कैसा फसल है? खरीफ है कि रबी है कि जायद है? तो आप लोगों को पता होगा कि गेहूं रबी फसल है, 24 का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। बहुत ही आसान आसान प्रश्न है, बस आप लोग ध्यान से इसका जवाब देते जाइए। चलिए 25 नंबर क्वेश्चन, इनमें कौन गेहूं का प्रमुख उत्पादक नहीं है? बताइए, गेहूं का प्रमुख उत्पादक कौन नहीं है? उत्तर प्रदेश की, मध्य प्रदेश की, तमिलनाडु की, राजस्थान। 25 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो आप लोगों को अभी हम बताएं कि तमिलनाडु में सिंचाई की उत्तम व्यवस्था है, यानी कि तमिलनाडु में चावल तो अच्छा हो जाता है लेकिन गेहूं का प्रमुख उत्पादक नहीं है। तो कौन सा जवाब होगा? तमिलनाडु, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन, गेहूं के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? हम आपको बताए थे कि चावल और गेहूं दोनों के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है, यानी कि 26 का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 27 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन मोटे अनाज की फसल नहीं है? नहीं है लास्ट में लिखा हुआ है, इसको आप लोग जरूर ध्यान से पढ़िएगा, नहीं तो अधिकतर बच्चे इसी में गलती करके चले आते हैं कि बस क्वेश्चन को आधा पढ़ते हैं कि निम्नलिखित में कौन मोटे अनाज, बस इतना ही पढ़ लिए और जवाब बता देते हैं, जबकि लास्ट में रहता है कि कौन सा मोटे फसल की अनाज नहीं है। तो बताइए 27 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो गन्ना है वह मोटे फसल की अनाज नहीं है। 27 का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 28वां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में ज्वार की सबसे अधिक खेती कहाँ होती है, यानी कि सबसे अधिक ज्वार कहाँ पर उपजाया जाता है? तो 28 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा कि महाराष्ट्र में। ठीक है, ध्यान रखिएगा, महाराष्ट्र में सबसे अधिक ज्वार उपजाया जाता है। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में बाजरा की सर्वाधिक खेती कहाँ होती है? बताइए 29 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? बाजरा की खेती भारत में सबसे ज्यादा कहाँ होता है? तो राजस्थान में होता है। 29 का सी नंबर ऑप्शन सही होगा, ध्यान रखिएगा आप लोग। चलिए तीसवां नंबर क्वेश्चन, दाल किस पौष्टिक अंश का स्रोत है, यानी कि दाल में सबसे ज्यादा मात्रा में क्या पाया जाता है? कार्बोहाइड्रेट की प्रोटीन की विटामिन डी की वसा।
बताइए तीस नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो हम आपको बताए थे कि दाल में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, यानी तीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन दलहन की फसल नहीं है? बताइए चना की बाजरा की मसूर की उड़द। बताइए इकतीस नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि कौन दलहन की फसल नहीं है, तो बताइए इकतीस नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो ध्यान रखिएगा कि बाजरा जो हो गया वह दलहन की फसल नहीं है, बाकी मसूर से तो दाल बनता है, उड़द से भी दाल बनता है और चना से भी दाल बनता है, इसलिए जवाब हो जाएगा बाजरा, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि दक्षिण भारत में सर्वाधिक गन्ना उत्पादक राज्य कौन है, यानी कि सबसे ज्यादा गन्ना दक्षिण भारत में कहां पर उपजाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा कि दक्षिण भारत में सबसे ज्यादा गन्ना महाराष्ट्र में होता है, यानी कि बत्तीस का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तैतीस नंबर कह रहा है कि तिलहन के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, यानी कि जिससे तेल पदार्थ निकलता है, जैसे सरसों हो गया, इस प्रकार से सरसों हो गया, सूरजमुखी हो गया, तो कह रहा है कि तिलहन के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो तैतीस का सही जवाब हो जाएगा प्रथम स्थान है, ध्यान रखिएगा। तिलहन के उत्पादन में और दाल के उत्पादन में विश्व भर में सबसे पहला स्थान हमारा देश यानी कि भारत रखता है, यानी तैतीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मूंगफली का उत्पादन भारत के किस राज्य में सबसे ज्यादा होता है? मूंगफली आप लोग जानते होंगे, जिसको बोलचाल की भाषा में बादाम भी बोलते हैं, तो बताइए बादाम का उत्पादन या फिर मूंगफली का उत्पादन भारत में किस राज्य में सबसे ज्यादा होता है? तो चौंतीस का सही जवाब हो जाएगा कि गुजरात में सबसे ज्यादा होता है। जितने सारे भी क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं सारे question very very important question है, यानी कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए आप लोग एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से ध्यान से याद कर लीजिएगा ताकि परीक्षा में कोई भी objective question ना छूटे। और जितना क्वेश्चन हम आपको बता देंगे इससे बाहर का एक भी प्रश्न नहीं पूछेगा। इस वीडियो में कुल मिलाकर के बहत्तर क्वेश्चन हम आपको बताएंगे। अब आपको जवाब बताना है कि बहत्तर में से कितने प्रश्न का सही जवाब आप लोग कर पाते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि बहत्तर में कम से कम सत्तर प्रश्न का तो सही जवाब आप लोग बताएंगे ही। अब देखना बाकी रह गया है कि कितने प्रश्न का आप लोग सही जवाब दे रहे हैं। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सरसों के उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य प्रथम स्थान रखता है? बताइए भारत में सबसे ज्यादा सरसों कौन से राज्य में होता है? तो ध्यान रखिएगा कि सबसे ज्यादा सरसों उत्तर प्रदेश में होता है, यानी पैंतीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। अब चलिए छत्तीस नंबर कह रहा है कि सरसों किस प्रकार की फसल है? तो आप लोग जानते होंगे कि सरसों से तो हमेशा सरसों का तेल निकलता है, यानी कि वह एक तेलहन फसल है। छत्तीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए सैंतीस नंबर कह रहा है कि चाय का सर्वप्रथम उत्पादक कहाँ आरंभ किया गया था? बताइए चाय सबसे पहले कहाँ पर उत्पादन किया गया था?
नर्मदा घाटी में कि सिंधु घाटी में कि कोसी घाटी में कि ब्रह्मपुत्र घाटी में? तो ध्यान रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा ब्रह्मपुत्र घाटी में। चाय का सर्वप्रथम उत्पादक कहाँ हुआ था? तो ब्रह्मपुत्र घाटी में, ध्यान रखिएगा। चलिए 38 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अधिक दिनों तक वर्षा का वियोग सहना किस फसल के लिए घातक सिद्ध होता है? यानी कि कह रहा है कि कौन सा ऐसा फसल है जिसको ज़्यादा पानी अगर मिल जाएगा तो वह उसके लिए घातक हो जाएगा, यानी कि उसे कम पानी का ज़रूरत है। बताइए कौन सा फसल है? तो धान के तो बारे में आप लोग जानते होंगे कि धान को तो बहुत ज़्यादा पानी चाहिए, लेकिन चाय के बारे में हम आपको बताए थे कि चाय की खेती हमेशा ढालू नुमा ज़मीन पर होता है। अब ढालू नुमा ज़मीन पर इसलिए होता है कि पानी जब पड़े भी, ऊपर से ज़्यादा भी पानी हो तो पानी सब नीचे आ जाए और हमारा चाय का फसल बर्बाद ना हो। लेकिन अगर ज़्यादा पानी पड़ेगा तो चाय का फसल का बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, इसलिए 38 का सही जवाब सी होगा, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए उनचालीस नंबर कह रहा है कि किस फसल की खेती के लिए ढालू भूमि आवश्यक है? तो अभी हम आपको बताएं कि चाय या फिर कॉफी के लिए ढालू भूमि की जरूरत पड़ती है, यानी कि उनचालीस का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 40 नंबर कह रहा है कि चाय में किस पदार्थ की उपस्थिति के कारण ताजगी महसूस होता है? बताइए। हम आपको यह वाला प्रश्न भी बताए थे कि चाय में कौन सा ऐसा पदार्थ रहता है जिससे हमारे शरीर को ताजगी मिलती है। तो चाय में क्या रहता है? तो थीन रहता है, ध्यान रखिएगा 40 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 41 नंबर क्वेश्चन, विश्व में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? 41 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश भारत है, यानी कि 41 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 42 नंबर कह रहा है कि भारत में सबसे अधिक चाय का निर्यात किस पतन से किया जाता है? बताइए किस पतन से सबसे ज़्यादा चाय का निर्यात किया जाता है? अच्छा, आप लोग निर्यात और आयात मतलब तो जरूर जानते होंगे, जरा आप हमें नीचे कमेंट करके बताएंगे कि निर्यात मतलब क्या होता है और आयात मतलब क्या होता है, क्योंकि कभी-कभी पूछ देता है कि आयात और निर्यात में क्या अंतर है। तो कितने लोगों को पता है आयात और निर्यात का मतलब, जरा जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइए। तो चलिए बयालीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देख रहे थे कि भारत में सबसे अधिक चाय का निर्यात किस पतन से किया जाता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि कोलकाता पतन, यानी कि बयालीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए तैंतालीस नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी पेय फसल है, यानी कि जिससे पेय पदार्थ बनता है, तंबाकू की, कॉफी की, चना की, मूंगफली। तो आप लोग जानते हैं कि पेय पदार्थ क्या होता है, कॉफी होता है, यानी तैंतालीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौवालीस नंबर कह रहा है कि निम्न में कौन एक कॉफी की किस्म नहीं है। यहाँ पर चार प्रकार का नाम दिया गया है और आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ऐसा नाम है जो कि कॉफी की एक किस्म नहीं है। बताइए चौवालीस नंबर क्वेश्चन का कौन सा जवाब सही होगा। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि रोबस्ता एक कॉफी का किस्म होता है, लिवेरिका भी होता है और अरेबिका भी होता है, लेकिन यूरेबिका कभी भी कॉफी का किस्म नहीं होता है, यानी कि चौवालीस का बी नंबर ऑप्शन ही सही जवाब हो जाएगा। चलिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पूर्वोत्तर भारत में कॉफी उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन है।
तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादन त्रिपुरा में होता है, यानी कि 45 का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 46 नंबर कह रहा है कि भारत में कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है, यानी कि भारत में सबसे ज़्यादा कहवा का उत्पादन कौन से राज्य में होता है? तो ध्यान रखिएगा कि सबसे ज़्यादा कहवा का उत्पादन होता है कर्नाटक में, यानी कि 46 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए सैंतालीस नंबर कह रहा है कि भारत में बागानी कृषि की शुरुआत कब हुई? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा कि भारत में बागानी कृषि की शुरुआत कब हुई? तो ध्यान रखिएगा कि सैंतालीस का सही जवाब हो जाएगा 1880 ईस्वी में। ठीक है, बागानी कृषि की शुरुआत हुई थी 1880 ईस्वी में। चलिए 48 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में कौन सी फसल बागबानी फसल नहीं है? यहाँ पर जो चार प्रकार के फसल का नाम दिया गया है, इसमें से कौन सी ऐसी फसल है जो कि बागवानी फसल नहीं है? तो बताइए 48 का कौन सा जवाब सही होगा? तो ध्यान रखिएगा कि जो कपास होता है वह बागवानी फसल नहीं होता है। चलिए उनचास नंबर कह रहा है कि भारत में किस फसल का उत्पादन सबसे अधिक होता है? आम का उत्पादन सबसे अधिक होता है कि सेब का, कि संतरा का, कि केला का? बताइए उनचास नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो ध्यान रखिएगा कि भारत में सबसे ज्यादा उत्पादन केला का होता है, यानी उनचास का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। अब चलिए 50 नंबर प्रश्न पूछ रहा है कि आम के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? बताइए, आम के उत्पादन में आपसे पूछा जा रहा है कि आम के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो ध्यान रखिएगा कि आम के उत्पादन में भी भारत का प्रथम स्थान है। यानी कि अभी तक हम आपको दाल के बारे में बता दिए कि दाल में भी भारत का प्रथम स्थान है, जो तिलहन होते हैं उसमें भी भारत का प्रथम स्थान है, चाय के उत्पादन में भी भारत का प्रथम स्थान है और आम के उत्पादन में भी भारत का प्रथम स्थान है। तो जिसमें जिसमें भी भारत का प्रथम स्थान है उसको आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। और चावल और गेहूं के बारे में बताए थे कि इसमें भारत का दूसरा स्थान है, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अब चलिए इक्यावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जैम, जेल और रकवॉश इत्यादि का कच्चा माल क्या है? इक्यावन नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो ध्यान रखिएगा कि जैम, जेल और रकवॉश इत्यादि का कच्चा माल फल होता है, यानी कि इक्यावन का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बावन नंबर क्वेश्चन, भारत का सर्वाधिक काजू उत्पादक राज्य कौन है? यानी कि भारत के कौन से राज्य में सबसे ज्यादा काजू का उत्पादन होता है? तो बावन का कौन सा जवाब सही होगा? तो ध्यान रखिएगा कि केरल में सबसे ज्यादा काजू होता है। चलिए तिरपन नंबर क्वेश्चन, भारत के किस क्षेत्र में गरम मसालों की खेती की जाती है? आप लोग जब सब्जी बनाते हैं तो बोलते होंगे कि इसमें गरम मसाला डाल देने से ज्यादा स्वाद आएगा। तो क्या आप लोगों को पता है कि भारत में किस क्षेत्र में गरम मसालों की खेती की जाती है? तो ध्यान रखिएगा कि दक्षिणी क्षेत्र में की जाती है। कहां पर? तो दक्षिणी क्षेत्र में। तिरपन का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा।
चलिए चौवन नंबर क्वेश्चन, भारत का नारियल प्रदेश किसे कहा जाता है? यह वाला प्रश्न पहले भी पूछा गया है, आप लोग ध्यान रखिएगा, vvi प्रश्न है कि भारत का नारियल प्रदेश किसे कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा कि केरल को भारत का नारियल प्रदेश कहा जाता है, यानी कि केरल में नारियल का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है। चलिए पचपन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें कौन सी फसल रेशेदार है, यानी कि जिससे रेशा निकलता है। तो बताइए पचपन का कौन सा जवाब सही होगा? तो आप लोग जानते होंगे कि मकई से रेशा नहीं निकलता है, गेहूं से नहीं निकलता है, बाजरा से नहीं निकलता है, यानी कि सही जवाब कौन सा होगा? तो जूट हो जाएगा, यानी कि रेशेदार फसल कौन है? तो जूट हो जाएगा। चलिए छप्पन नंबर, इनमें से कौन रेशेदार फसल नहीं है? देखिए वहां पर पूछ रहा था कि रेशेदार फसल कौन है, और यहां पर पूछ रहा है कि इनमें से कौन रेशेदार फसल नहीं है। तो कपास की, जूट की, गन्ना की, सन। तो आप लोग कपास के बारे में जानते होंगे कि कपास भी एक रेशेदार फसल है, जूट भी है और सन भी है, लेकिन गन्ना रेशेदार फसल नहीं है, इसलिए छप्पन का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए संतावन नंबर, कपास निम्न में कौन सी फसल है? खरीफ है कि रबी है कि जायद है कि इनमें से कोई नहीं? संतावन नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो ध्यान रखिएगा कि कपास जो है वह खरीफ फसल है, यानी संतावन का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अंठावन नंबर, कपास का मूल स्थान किस देश को माना जाता है? यानी कि सबसे ज्यादा कपास कौन से देश में होता है, कपास का मूल स्थान कौन सा देश है? तो ध्यान रखिएगा अंठावन का सही जवाब भारत हो जाएगा, यानी कि कपास का मूल स्थान भारत को ही बोला जाता है। चलिए उनसठ नंबर क्वेश्चन, कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त होती है? यानी कि किस प्रकार के मिट्टी में सबसे अच्छा फसल होता है कपास का? तो उनसठ नंबर क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा काली मिट्टी में, ठीक है, उनसठ का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए साठ नंबर प्रश्न, इसके बाद सिर्फ दस बारह प्रश्न और बच गए हैं, इसको भी आप लोग जरूर देखिएगा क्योंकि एक एक प्रश्न आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए साठ नंबर प्रश्न बताइए, कपास के उत्पादन के लिए कितने दिन पाला रहित होनी चाहिए? पाला रहित कहने का मतलब होता है कि पाला नहीं गिरना चाहिए। जैसे जाड़े के दिन में आप लोग देखते हैं, बोलते होंगे कि बहुत कुहासा है, बहुत ज़्यादा पाला पड़ रहा है, तो यहाँ पर पूछ रहा है कि कितने दिन तक अगर पाला नहीं पड़ेगा तो कपास का उत्पादन अच्छा होगा। बताइए साठ नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो ध्यान रखिएगा कि कम से कम दो सौ दस दिन तक, ठीक है, यदि दो सौ दस दिन तक कपास के फसल को पाला से बचा दिया जाता है तो फिर उसका उत्पादन अच्छा होता है। तो साठ का ए नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। अब इकसठ नंबर प्रश्न जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपके परीक्षा में हर हाल में पूछा जाएगा कि उजला सोना किस पौधे को कहा जाता है। बताइए इकसठ नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? जिस प्रकार से काला सोना कोयले को बोला जाता है उसी प्रकार से उजला सोना किस पौधे को बोला जाता है? बताइए इकसठ नंबर क्वेश्चन। तो आप लोग जानते होंगे कि कपास का रंग कैसा होता है, उजला होता है, इसलिए कपास को ही उजला सोना बोला जाता है। चलिए बासठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सुनहरा रेशा किस फसल का दूसरा नाम है? बताइए सुनहरा रेशा किस फसल का अन्य नाम है, यानी कि दूसरा नाम है। तो बासठ का सही जवाब हो जाएगा जूट का, ठीक है, जूट को ही सुनहरा रेशा बोला जाता है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, भारत में जूट की खेती सबसे अधिक कहाँ होती है? बताइए, जूट की खेती सबसे अधिक भारत में कहाँ पर होती है? तो ध्यान रखिएगा कि पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक जूट की खेती होती है। चलिए चौसठ नंबर, जो कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, हरित क्रांति का दूसरा चरण कब आरंभ हुआ? हरित क्रांति के बारे में हम आपको बताए थे, तो आपको बताना है कि हरित क्रांति का दूसरा चरण कब प्रारंभ हुआ। चौसठ नंबर क्वेश्चन, तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ तिरासी से उन्नीस सौ चौरासी के बीच में हरित क्रांति का दूसरा चरण प्रारंभ हुआ था। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है पैंसठ नंबर, हार्वेस्टर और थ्रेसर का प्रयोग किस कार्य में किया जाता है? बताइए, हार्वेस्टर और थ्रेसर का प्रयोग किस कार्य में होता है? यह तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रश्न है, आप लोग जरूर जानते होंगे कि चाहे तो हार्वेस्टर रहे या फिर थ्रेसर रहे, उसका उपयोग कहाँ पर होता है? तो कृषि कार्य में होता है। तो पैंसठ का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए छियासठ नंबर कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय फसल अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? बताइए, अंतर्राष्ट्रीय फसल अनुसंधान केंद्र यानी कि जहां पर फसल के बारे में प्रशिक्षण होता है, फसल पर अनुसंधान किया जाता है, वह केंद्र कहां पर है? तो छियासठ का सही जवाब हो जाएगा हैदराबाद में। ध्यान रखिएगा कि हैदराबाद में ही अंतर्राष्ट्रीय फसल अनुसंधान केंद्र स्थित है। चलिए सड़सठ नंबर क्वेश्चन बताइए कि केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ध्यान रखिएगा कि जोधपुर में है। ठीक है, कहाँ में है? तो जोधपुर में। सड़सठ का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय कृषि की असफलता का एक प्रमुख कारण क्या है? बताइए, भारतीय कृषि की असफलता का एक प्रमुख कारण क्या है जिससे भारतीय कृषि पिछड़ा हुआ है? तो बताइए अड़सठ का कौन सा जवाब सही होगा? तो इसका सबसे बड़ा कारण है अनियमित मानसून, यानी कि जो समय पर मानसून नहीं आता है, इससे भारतीय कृषि में बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। चलिए उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, सरकार निम्नलिखित में कौन सी घोषणा फसलों को सहायता देने के लिए करती है? बताइए उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, तो इसका जवाब हो जाएगा न्यूनतम सहायता मूल्य। उनहत्तर का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सत्तर नंबर क्वेश्चन बताइए कि दुग्धोत्पादन में विश्व में कौन सा स्थान प्राप्त है भारत का? आपसे भारत के बारे में पूछा जा रहा है कि दूध के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान प्राप्त है? तो सत्तर का सही जवाब हो जाएगा दूसरा स्थान। ठीक है, दूसरा स्थान प्राप्त है दूध के उत्पादन में भारत का। अब चलिए इकहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ऑपरेशन फ्लड से क्या तात्पर्य है? तो एक बात आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो छोटे किसान होते हैं वह दूध को लेकर के डेयरी फार्म में जाते हैं, वहां पर अपना दूध को बेच देते हैं। तो ऑपरेशन फ्लड से क्या तात्पर्य है? डेयरी विकास। ठीक है, ध्यान रखिएगा इकहत्तर का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। अब चलिए बहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ऑपरेशन फ्लड का दूसरा नाम क्या है? तो अभी हम आपको बताएं कि जो ऑपरेशन फ्लड है यह दूध से संबंधित है और दूध का रंग कैसा होता है? श्वेत होता है, यानी कि उजला होता है, इसलिए ऑपरेशन फ्लड का दूसरा नाम श्वेत क्रांति है। बहत्तर का सी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा।
अब चलिए सबसे अंतिम प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि दूध उत्पादन से संबंधित ऑपरेशन फ्लड टू नामक योजना कब प्रारंभ की गई। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन। ऐसे यह वाला क्वेश्चन ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, पहले कभी नहीं पूछा गया है, लेकिन फिर भी आप लोग ध्यान रखिएगा कि दूध उत्पादन से संबंधित ऑपरेशन फ्लड टू नामक योजना कब प्रारंभ किया गया था, तो उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में, यानी कि तिहत्तर का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस चैप्टर से संबंधित कुल मिलाकर के तिहत्तर प्रश्न हम आपको बताए। अब आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए कि तिहत्तर में से कितने प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब आप लोग दे पाए हैं। जल्दी जल्दी से, बिल्कुल ईमानदारी से, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि honesty is the best policy, यानी कि ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। तो आप लोग ईमानदारी से बताइए कि तिहत्तर नंबर में कितना नंबर आप लोगों का आना चाहिए। अब जल्दी से बताइए तिहत्तर में कितना जवाब सही है। उम्मीद करते हैं कि कम से कम पैंसठ प्लस तो जरूर होगा, पैंसठ प्लस तो जरूर होगा। और जिनका पैंसठ प्लस है तो समझिए कि उनका बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्कोर है। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आज का यह वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। अच्छे तरीके से आप लोगों का यह वाला चैप्टर समाप्त हो गया। जितना प्रश्न हम आपको सब्जेक्टिव में और जितना प्रश्न हम आपको ऑब्जेक्टिव में बता दिए, इससे बाहर का एक भी प्रश्न आपसे परीक्षा में नहीं पूछा जाएगा। तो बस इसी बात के लिए आप लोग जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अपना अटेंडेंस यहाँ पर बना दीजिए, ताकि यहाँ पर लगे कि हाँ आप लोग इस क्लास में प्रेजेंट हो गए। तो जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के बीच अपने ग्रुप में इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।